Hello friends, welcome to easy notes for you channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इकोनॉमिक्स का पार्ट फोर। अगर आप जो है इकोनॉमिक्स की तैयारी कर रहे हैं किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए, आप चाहे ugc net देना चाह रहे हो, सेट एग्ज़ाम देना चाह रहे हो, पीसीएस की परीक्षा कर रहे हो या फिर ट्वेल्थ एग्ज़ाम या ग्रेजुएशन कर रहे हो, तो ये जो चैप्टर है आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और इसके लिए आप हमारा ये पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। इसके ऑलरेडी हमने ऑलरेडी थ्री पार्ट पहले ही वीडियो जो है आपको प्रोवाइड करे हुए हैं, आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो इसके लिए आपको कोई भी बुक जो है ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप हमारे वीडियो देखिए और चैप्टर वाइज आप इसको तैयार कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। तो आज जो हम आपको टॉपिक बताने जा रहे हैं, जो चैप्टर बताने जा रहे हैं, वो है कॉस्ट एंड रेवेन्यू एनालिसिस का, यानी लागत एवं आगम विश्लेषण का। तो फ्रेंड्स इसको पूरा ज़रूर देखिएगा और इसके जो पहले के जो चैप्टर्स हैं वो हमारे वीडियोस में आप पहले देख सकते हैं, हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं। तो फ्रेंड्स उससे पहले आप हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए Easy Notes 4u को, जिससे और भी आने वाली जो इम्पोर्टेंट वीडियोस हैं वो आपको अवेलेबल हो सकें। आपकी कोई भी क्वेरीज हो या कोई भी कमेंट या सजेशन हो वो आप हमें कमेंट सेक्शन पे बता सकते हैं, जिससे कि हम आपको वो जो है वो जो भी आपको हेल्प चाहिए वो हम आपको प्रोवाइड कर सकें, आपको समझा सकें। और फ्रेंड अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लास्ट में लाइक ज़रूर करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं कॉस्ट एंड रेवेन्यू एनालिसिस यानी लागत एवं आगम विश्लेषण, इकोनॉमिक्स का चैप्टर फोर। लागत विश्लेषण क्या है पहले ये जान लेते हैं। कॉस्ट एनालिसिस में क्या आता है? उत्पादन लागत सबसे पहले आती है। उत्पादन लागत किसी वस्तु के उत्पादन में प्रयुक्त होने वाले समस्त उत्पत्ति के साधनों को दिया जाने वाला भुगतान उत्पादन लागत कहलाता है। उत्पादन लागत किसे कहते हैं? किसी वस्तु के उत्पादन में प्रयुक्त होने वाले उत्पत्ति के साधनों को दिया जाने वाला भुगतान उत्पादन लागत कहलाता है। अब उत्पादन लागत की तीन अवधारणाएं होती हैं, इनको आप समझ लीजिए। मौद्रिक लागत, वास्तविक लागत और अवसर लागत, ये तीन होती हैं। ठीक है। मौद्रिक लागत, स्पष्ट लागतें, जिसमें आती मौद्रिक लागत में क्या क्या आता है? स्पष्ट लागतें, अस्पष्ट अस्पष्ट लागतें। तो इसको हम डिटेल में समझ लेते हैं। तो उत्पादन लागत यानी किसी वस्तु के उत्पादन में प्रयुक्त होने वाले समस्त उत्पत्ति के साधनों को दिए जाने वाला भुगतान ही उत्पादन लागत है। इसकी तीन अवधारणाएं हैं, मौद्रिक, वास्तविक और अवसर लागत।
तो मौद्रिक लागत क्या है? किसी फर्म द्वारा वस्तु के उत्पादन में कुल मुद्रा व्यय को मौद्रिक लागत कहते हैं। मौद्रिक लागत का सूत्र क्या है? कुल स्पष्ट लागतें, कुल स्पष्ट अस्पष्ट लागतें और सामान्य लाभ, इसको मिला के बनती है मौद्रिक लागत। अब इसमें जान लेते हैं स्पष्ट लागतें किसे कहते हैं। वे लागतें जिन्हें उत्पादक के उत्पादक को उत्पत्ति के साधनों को एकत्र करने हेतु प्रत्यक्ष रूप से व्यय करना पड़ता है, यानी कि जो दिखाई देते हैं व्यय, उनको कहते हैं स्पष्ट लागतें। जैसे कच्चे माल पर व्यय, मजदूरी पर, भूमि या भवन का किराया, ब्याज का भुगतान, परिवहन एवं विज्ञापन पर व्यय आदि। ये होती हैं स्पष्ट लागतें। ये किस में आती हैं? मौद्रिक लागतों में, जिसमें मुद्रा का यूज़ होता है। ठीक है, तो स्पष्ट लागतें कौन, अगर आपसे मल्टीपल क्वेश्चन में पूछा जाता है कि स्पष्ट लागतें कौन कौन सी होती हैं, तो आप बता सकते हैं कच्चे माल पर व्यय, मजदूरी, भूमि या भवन का किराया, ब्याज का भुगतान, परिवहन या विज्ञापन पर व्यय। यानी इसमें आप जो पैसा देते हैं वो दिखाई देता है, स्पष्ट होता है, क्लियरली आप उसको हंड्रेड रुपीज़ या थाउजेंड रुपीज़ जो देते हैं, ये होती है स्पष्ट लागतें। अब होती अस्पष्ट लागतें, जो कि अब देखिए वो क्या होती हैं। अस्पष्ट अथवा सन्निहित लागतों में उत्पादक के वे व्यय शामिल होते हैं जिनका उत्पादक को प्रत्यक्ष रूप में भुगतान नहीं करना पड़ता। इसमें प्रत्यक्ष रूप में स्पष्ट लागतें प्रत्यक्ष रूप में करना पड़ता है भुगतान, और स्पष्ट ला-, अस्पष्ट लागतों में प्रत्यक्ष रूप से भुगतान नहीं करना पड़ता। जैसे उत्पादक द्वारा स्वयं दी गई सेवा की मजदूरी, यानी अगर उत्पादक जो प्रोड्यूस जो करता है, उत्पादन करता है, वो जब काम करता है तो वो अपनी मजदूरी नहीं लेता है, तो वो अपनी सेवा की मजदूरी, स्वयं की पूंजी पर ब्याज, स्वयं का बिल्डिंग का किराया, ये जो है अपने लिए रख लेता है, लेता ज़रूर है लेकिन वो दिखाता नहीं है किसी को। तो ये हो गई अस्पष्ट लागतें। ये कॉस्ट जो हैं वो अपने पास रखता है, अपन उसी को पता होती है और किसी को पता नहीं होती, इसलिए ये अप्रत्यक्ष होती हैं। स्पष्ट वो होती हैं जो कि दिखाई देती हैं, जो वो दूसरों को देता है, लेकिन जो वो खुद के उस पर व्यय करता है वो अस्पष्ट लागतें होती हैं। अब सामान्य लाभ यानी कम से कम वह लाभ जो फर्म अथवा उत्पादक को कार्य में लगाए रखने के लिए आवश्यक होता है उसे कहते हैं। अब जानते हैं मौद्रिक लागत के बाद वास्तविक लागत क्या होती है। यानी किसी वस्तु के उत्पादन में समाज के विभिन्न वर्गों द्वारा किया गया प्रयत्न एवं त्याग उत्पादन की वास्तविक लागत होती है। समाज के विभिन्न वर्गों द्वारा किया गया प्रयत्न एवं त्याग उत्पादन की वास्तविक लागत होती है। व्यवहारिक दृष्टि से इस लागत का कोई महत्व नहीं होता, यानी कष्ट, त्याग या अनुभव तो किए जा सकते हैं परंतु उनको मुद्रा के मापदंड पर व्यक्त नहीं किया जा सकता। ये होती हैं वास्तविक लागतें।
अवसर लागत क्या होता है? किसी वस्तु की अवसर लागत वह सर्वश्रेष्ठ विकल्प है जिसका उत्पादन इन्हीं उत्पत्ति साधनों द्वारा उसी लागत पर उस वस्तु के विकल्प के रूप में किया जा सकता है। अवसर लागत में स्पष्ट अथवा अस्पष्ट दोनों प्रकार की लागतें शामिल होती हैं। अवसर लागत की धारणा का व्यवहार साधन कीमतों के निर्धारण में, उपभोग एवं सार्वजनिक व्यय में कीमत के तथ्य की व्याख्या में किया जा सकता है। अर्थात किसी वस्तु की अवसर लागत वह सर्वश्रेष्ठ विकल्प है जिसका उत्पादन इन्हीं उत्पत्ति के साधनों द्वारा उसी लागत पर उस वस्तु के विकल्प के रूप में किया जा सकता है। अब देखिए अल्पकालीन लागतें क्या होती हैं, शॉर्ट टर्म कॉस्ट जो होती हैं वो क्या होती हैं। अल्पकाल में उत्पत्ति के कुछ साधन स्थिर तथा कुछ परिवर्तनशील होते हैं। किसमें? अल्पकाल में। अतः अल्पकाल में कुछ लागत में स्थिर लागत तथा परिवर्तनशील लागत दोनों शामिल होती हैं। अर्थात इसका सूत्र है T C equal to T F C plus T V C, जहाँ टोटल कॉस्ट हो गई टी एफ सी यानी कि fixed cost, total fixed cost और टोटल वेरिएबल कॉस्ट, यानी कुछ जो है स्थिर लागतें हैं और बाकी परिवर्तनशील लागतें। तो ये है अल्पकालीन सूत्र, इसको ज़रूर याद कर लीजिएगा। स्थिर लागतों को पूरक लागत तथा परिवर्तनशील लागतों को प्रमुख लागत कहा जाता है। प्रमुख लागत किसे कहा जाता है? परिवर्तनशील लागतों को। पूरक लागत किसे कहा जाता है? स्थिर लागतों को। अब कुल परिवर्तनशील लागत किसे कहते हैं? उत्पादन की मात्रा का फलन होता है कुल परिवर्तनशील लागत। इसका सूत्र है T V C equal to F यानी फंक्शन इक्वल टू जो है ब्रैकेट में क्यू। उत्पादन की मात्रा में वृद्धि टीवीसी को बढ़ाएगी और उत्पादन की मात्रा में कमी टीवीसी को घटाएगी। यानी अगर उत्पादन की मात्रा में वृद्धि होती है तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट जो होती है, परिवर्तनशील कॉस्ट होती है, वो बढ़ जाएगी और उत्पादन की मात्रा में कमी होगी तो टोटल परिवर्तनशील यानी कुल परिवर्तनशील लागत जो है वो कम हो जाएगी। देखिए इस तरीके का ये डायग्राम भी है। टोटल फिक्स्ड को फिक्स्ड कॉस्ट क्या है? कॉस्ट स्थिर रहती है यानी स्थिर लागत है। टीवीसी यानी वेरिएबल यानी परिवर्तनशील लागत है और total cost equal to TVC plus TFC जो भी हमने आपको बताया। कुल उत्पादन लागत भी उत्पादन मात्रा का फलन होती है। फॉर्मूला भी आपको बताया। स्थिर एवं परिवर्तनशील लागतों का अंतर अल्पकाल में ही लागू होता है। दीर्घकाल में सभी साधन एवं लागत परिवर्तनशील होते हैं, यानी दीर्घकाल में सभी साधन एवं लागतें परिवर्तनशील होती हैं, केवल अल्पकाल में कुछ स्थिर एवं कुछ परिवर्तनशील लागत होती हैं।
औसत स्थिर लागत A F C equal to T F C upon Q, यानी कुल उत्पादन कर दिया गया, कुल उत्पादन में कितनी जो है फिक्स कॉस्ट है उसको हमने यहाँ पे औसत स्थिर लागत देखा है। ये देखिए औसत स्थिर लागत का वक्र ये है। औसत स्थिर लागत वक्र बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता है क्योंकि उत्पादन बढ़ने के साथ साथ ए एफ सी घटती जाती है। ए एफ सी कभी शून्य नहीं होती, अतः ए एफ सी वक्र कभी भी अक्षों को छू नहीं सकता। इसका आकार कैसा होता है? अति परवलय के समान। फ्रेंड्स ये ज़रूर पूछा जाता है, अधिकतर क्वेश्चंस आता है इस बारे में, औसत लागत वक्र किस तरह होता है या उसकी जो आकृति किस तरह होती है, तो आप बताइएगा बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरती हुई। और इसमें पूछा जाता है कि ए एफ सी कभी शून्य हो सकती है, तो आप बता सकते हैं कभी शून्य नहीं होती, इसलिए वो कभी अक्षों को नहीं छू सकती है। और इसका आकार कैसा होता है, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि ए एफ सी का आकार कैसा होता है, अति परवलय के समान होता है। औसत परिवर्तनशील लागत, देखिए अधिकतम बिंदु कहाँ है इसका और न्यूनतम बिंदु ये है। जब ए वी सी न्यूनतम होती है यानी औसत परिवर्तनशील लागत जो है न्यूनतम होती है तो औसत उत्पादकता अधिक होती है। और ए वी सी यानी औसत जो है परिवर्तनशील लागत जो है ए पी सी से विपरीत संबंध रखती है, यानी कि इन दोनों का विपरीत संबंध होता है औसत उत्पादकता और ए वी सी का। ए वी सी वक्र यू आकार का होता है क्योंकि ए वी सी परिवर्तनशील अनुपातों के नियम से प्रभावित होता है। ये ए एफ सी है, ए एफ सी अति परवलयकार, ए वी सी यू आकार। ध्यान रखिएगा ये चीज़ पूछा जाता है। ये हो गया परिवर्तनशील का, ए वी सी का। देखिए फिर से ध्यान से देख लीजिए, यू आकार किसका है, ए वी सी का है, और अति परवलय ए एफ सी यानी फिक्स कॉस्ट का है। और औसत उत्पादकता जो है उसमें जो है विपरीत संबंध होता है ए वी सी के। कुल लागत, इसका फॉर्मूला भी बताया, T C equal to T F C plus T V C. औसत लागत ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है कुल लागत क्या होती है, औसत लागत। आप ये सूत्र समझ लेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। इसी तरीके सीमांत लागत, इसका वक्र कैसा होता है, यू आकार का होता है, यानी ये भी इसी आकार का होता है, यू आकार का होता है। M C A V C U आकार का, ठीक है।
अब देखिए, उत्पादन के प्रत्येक स्तर पर टीवीसी तथा टीसी वक्र का ढाल एक समान रहता है। सीमांत लागत परिवर्तनशील लागत पर निर्भर करती है। सीमांत लागत किस पर निर्भर करती है? परिवर्तनशील लागत पर निर्भर करती है और इसका स्थिर लागत से कोई संबंध नहीं होता है। एसी तथा एमसी में संबंध, यानी एवरेज कॉस्ट और मार्जिनल कॉस्ट में संबंध। एसी तथा एमसी दोनों वक्र की आकृति जैसा भी हमने आपको बताया यू आकार की होती है, यू आकार हो गया ये। एमसी तथा एमसी वक्र एसी वक्र को उसके न्यूनतम बिंदु पर ए को ए पर काटता है, यानी एमसी वक्र कौन सा हो गया ये, उस और एसी वक्र का सबसे नीचे का अगर पोर्शन देखें तो सबसे नीचे का पोर्शन हो गया ये, यानी ए बिंदु पर काटता है, एसी को काटता है, एवरेज कॉस्ट को। और इन दोनों की आकृति यू आकार की होती है। एमसी वक्र अपने न्यूनतम बिंदु के पर अपेक्षाकृत पहले पहुंच जाता है। अब देखिए इसमें अपेक्षाकृत पहले कौन पहुंचा? एमसी, यानी एमसी का यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्जिनल कॉस्ट। अब देखिए सीमांत लागत तथा औसत लागत वक्रों का निम्न संबंध भी उल्लेखनीय है। अब देखिए एमसी और एसी और एवीसी ये तीनों वक्र यहाँ पे दिखाए गए हैं। एएफसी का जैसे कि अति परवलय आकार हमने आपको बताया था, एवीसी और एमसी का यू आकार, ठीक है। अब देखिए इसमें चित्र को अच्छे तरीके से देख लीजिए। एमसी वक्र तथा एमसी वक्र एसी तथा एवीसी वक्रों की तुलना में अपने न्यूनतम बिंदु पर सबसे पहले पहुंचता है, सबसे पहले पहुंचता है। फिर है एमसी वक्र एवीसी तथा एसी वक्रों को नीचे से काटता है। कहाँ से काटता है? नीचे से काटता है। जब एमसी वक्र एसी तथा एवीसी वक्रों के नीचे रहता है तब इसका अर्थ होता है कि एसी तथा एवीसी दोनों घट रही हैं। इसके विपरीत जब एमसी वक्र एसी और एवीसी वक्रों के ऊपर रहता है, इसका अर्थ है एसी और एवीसी बढ़ रही हैं। ऊपर है, जैसे ही यह ऊपर गया, ये देखिए एमसी वक्र ऊपर गया तो एवीसी भी घट रही है, यहाँ तक ऊपर बढ़ रही है, ये घट रही है, यहाँ से घट रही है। देखिए इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। जब एमसी वक्र एसी तथा एवीसी वक्रों से नीचे रहता है तो इसका अर्थ है एसी तथा एवीसी दोनों घट रही हैं। इसके विपरीत जब एमसी वक्र एसी तथा एवीसी वक्रों के ऊपर रहता है, इसका अर्थ है एसी तथा एवीसी बढ़ रही हैं। एमसी वक्र एसी तथा एवीसी वक्रों को उनके न्यूनतम बिंदु पर ही काटता है। इसी तरह जब एसी वक्र गिर रहा होता है तब एमसी वक्र उससे अधिक तेज़ी से गिरता है और एसी वक्र के नीचे रहता है। जब एसी वक्र ऊपर उठ रहा होता है तो एमसी वक्र उससे तेज़ी से उठकर एसी वक्र से ऊपर उठता है। जब एसी वक्र न्यूनतम पर होता है तब AC equal to MC होता है।
ये देखिए यहाँ पे ए सी इक्वल टू ये दोनों सेम है, ठीक है। ए सी वक्र गिर रहा होता है तो एम सी वक्र उससे अधिक तेजी से गिरता है। ये देखिए, अब देखिए ए एफ सी को छोड़कर शेष सभी लागत वक्र ए सी, ए बी सी तथा एम सी की आकृति यू आकार की होती है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अब आती हैं दीर्घकालीन लागतें। अभी आपने पढ़ी अल्पकालीन लागतें, अब है दीर्घकालीन लागतें। दीर्घकाल में मांग की बदली हुई स्थिति को पूरा करने के लिए फर्म संगठन के परिमाण तथा पैमाने को बदल सकती है तथा दीर्घकाल में सभी लागतें स्थिर न होकर परिवर्तनशील होती हैं। इस तरह दीर्घकाल में विभिन्न प्रकार की प्रति इकाई लागतों में केवल दो तरह की लागतें आती हैं, यानी कुल औसत लागत या औसत लागत तथा सीमांत लागत ही पाई जाती है। इसके फलस्वरूप दीर्घकाल में लागत के केवल दो ही वक्र होते हैं, दीर्घकालीन औसत और दीर्घकालीन सीमांत लागत। यानी दो ही वक्र होते हैं दीर्घकाल में, औसत लागत और सीमांत लागत दीर्घकालीन, और कुल औसत लागत और या औसत लागत या फिर और साथ में सीमांत लागत। अल्पकाल में फर्म की संयंत्र क्षमता स्थिर होती है, जिसके कारण एक निश्चित उत्पादन मात्रा के लिए फर्म का केवल एक ही औसत लागत वक्र होता है। दीर्घकाल में पैमाने में परिवर्तन संभव होने के कारण भिन्न भिन्न संयंत्र क्षमता के आधार पर भिन्न भिन्न औसत वक्र हो सकते हैं, लेकिन अल्पकाल में एक ही औसत लागत वक्र होता है। देखिए, यदि जो है औसत लागत वक्र को स्पर्श करती हुई रेखा खींची जाए तो दीर्घकालीन औसत लागत वक्र प्राप्त होता है। एल ए सी वक्र सभी ए एस ए सी वक्रों को आवरण की तरह ढक लेता है, इसलिए एल ए सी वक्र को लिफाफा या आवर, आवरण वक्र भी कहते हैं। किसे? इस तरह की जो वक्र बनता है उसको आवरण वक्र या लिफाफा वक्र भी कहते हैं। दीर्घकालीन औसत लागत वक्र उत्पादन की विभिन्न उत्पादन मात्राओं की न्यूनतम संभव औसत लागत को व्यक्त करता है। कौन? एल ए सी। दीर्घकालीन औसत लागत वक्र उत्पादन की विभिन्न मात्राओं की न्यूनतम संभव औसत लागत को व्यक्त करता है। प्रत्येक उत्पादन स्तर उससे संबंधित अल्पकालीन औसत लागत वक्र किसी न किसी बिंदु पर एल ए सी वक्र को अवश्य स्पर्श करती है। यह आवश्यक नहीं है कि एल ए सी वक्र सभी एस ए सी वक्रों को उनके न्यूनतम बिंदु पर स्पर्श करे, यह केवल एक एस ए सी वक्र को उसके न्यूनतम बिंदु पर स्पर्श करता है।
ये पूछा जा सकता है किसे नियोजन वक्र भी कहा जा सकता है, तो किसे कहा जा सकता है? एल ए सी, यानी ये देखिए एल ए सी औसत लागत वक्र को नियोजन वक्र भी कहा जाता है, क्योंकि एल ए सी वक्र फर्म की दीर्घकालीन उत्पादन नीति में सहायक होता है। ये पॉइंट पढ़ लीजिए। एल ए सी किसी दी हुई उत्पादन मात्रा पर एस ए सी से अधिक नहीं हो सकता। एल ए सी वक्र का आकार भी यू की तरह चपटा होता, अ, की तरह होता है, परंतु ऐसे वक्रों की तरह चपटा नहीं होता है। ठीक है, औसत लागत वक्र जो दीर्घकालीन होता है गिरता हुआ होता है, जब ये वक्र एस ए सी वक्रों के गिरते भागों के बिंदु को स्पर्श करता है। एल ए सी वक्र का न्यूनतम बिंदु न्यूनतम लागत तथा फर्म के अनुकूलतम स्तर को आकार को दर्शाता है। एल ए सी वक्र कभी भी एस ए सी वक्र को काट नहीं सकता, क्योंकि अल्पकाल की अपेक्षा दीर्घकाल में बचतें अधिक होती हैं। दीर्घकाल में भी औसत लागत तथा सीमांत लागत वक्रों में वही संबंध होता है जो लागत वक्रों, अ, लागत अल्पकाल में होता है। अब है निजी एवं सामाजिक लागतें। निजी और सामाजिक लागतों की धारणा सर्वप्रथम किसने दी थी? सर्वप्रथम पीगू ने अपनी पुस्तक द इकोनॉमिक ऑफ वेलफेयर, ये भी याद रखिएगा इकोनॉमिक ऑफ वेलफेयर कब आई थी? 1932 में, क्योंकि कालक्रम के अनुसार भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अगर आपको इसका जो है ईयर पता होगा तो आप जो है अगर मल्टीपल क्वेश्चन में आता है या मैचिंग में आता है तो अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। तो पीगू ने अपनी पुस्तक द इकोनॉमिक ऑफ वेलफेयर में किया था निजी और सामाजिक लागतों की धारणा का प्रयोग। निजी लागत एक फर्म द्वारा एक वस्तु अथवा सेवा के उत्पादन पर किया गया खर्च है। इसमें स्पष्ट तथा अस्पष्ट दोनों प्रकार की लागतें शामिल होती हैं। एक फर्म की उत्पादन क्रिया दूसरों के लिए आर्थिक लाभ अथवा हानि ला सकती है। कुछ वस्तुओं जैसे स्टील, रबड़, रसायन का उत्पादन वातावरण को प्रदूषित करता है, जिससे सामाजिक लागतें उत्पन्न होती हैं। यदि उत्पादन की निजी लागतों तथा वातावरणीय प्रदूषण जैसे दूसरों पर हानियों को इकट्ठा जोड़ दे तो सामाजिक लागतें प्राप्त हो जाती हैं। सामाजिक लागत कैसे आती है? जबकि किसी वस्तु के द्वारा वातावरण को प्रदूषित किया जाता है तब सामाजिक लागतें उत्पन्न होती हैं, और निजी लागतों तथा वातावरणीय प्रदूषण जैसे दूसरों पर हानियों को इकट्ठा जोड़ दे तो सामाजिक लागतें प्राप्त हो जाती हैं। अब है लागत फलन। लागत फलन को कुल लागत तथा उसे निर्धारित करने वाले तत्वों के बीच फलनात्मक संबंध को बताता है। सूत्र इसका ये है, इसमें सी इक्वल टू उत्पादन की कुल लागत है, क्यू मतलब उत्पादन है, टी यानी टेक्निक यानी प्रौद्योगिकी का स्तर है, पी एफ यानी साधनों की कीमत है, एफ यानी स्थिर साधन। ये ज़रूर ध्यान रखिएगा क्योंकि सूत्र पूछा जाता है तो कई बार उसमें पूछ लिया जाता है कि यहाँ जो ये एफ है ये इस ये किस चीज़ का चिन्ह है या किस चीज़ को बताता है। तो अगर आपको पता होगा कि ये स्थिर साधन यानी फिक्स्ड कॉस्ट को बताएगा तो आप उसको आंसर सही कर सकते हैं। फिर है लागत, लागतों का आधुनिक सिद्धांत। लागतों का आधुनिक सिद्धांत लागतों के परंपरागत सिद्धांत से लागत वक्रों के आकार से भिन्न है। परंपरागत सिद्धांत में लागत वक्र यू आकार के होते हैं, जैसा कि अभी हमने आपको बताया, जबकि आधुनिक सिद्धांत में जो आनुभविक प्रमाणों पर आधारित है, एस ए वी सी वक्र तथा एम सी वक्र एक दूसरे के साथ मेल खाते हैं और उत्पादन के एक विस्तृत रेंज पर एक समानांतर सीधी रेखा होती है, जबकि परंपरागत में लागत वक्र यू आकार के होते हैं। आधुनिक सिद्धांत में एस ए वी सी और एम सी वक्रों की आकृति यू आकार की न होकर तश्तरी अथवा कटोरा यानी बाउल के आकार की होती है। एल ए सी वक्र तथा एल एम सी वक्र आधुनिक सिद्धांतों के अनुसार एल आकार के होते हैं। किस आकार के होते हैं? एल आकार के। एल ए सी वक्र के एल आकृति के होने के कुछ जो है उत्तरदायी कारण हैं, वो क्या हैं अब आप वो देख लीजिए। एल ए सी वक्र जो है, ये देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। एल ए सी वक्र, एल एम सी वक्र आधुनिक सिद्धांत के अनुसार एल आकार के होते हैं और क्यों होते हैं? उत्पादन एवं प्रबंध की लागतों की वजह से, तकनीकी उन्नति की वजह से, जानकारी यानी लर्निंग प्रक्रिया की वजह से। अब है लागतों की लोच। लागत की लोच कुल लागत में अनुपातिक परिवर्तन तथा उत्पादन में अनुपातिक परिवर्तन का अनुपात है। इसको इस सूत्र में बताया गया है, जहाँ क्यू है उत्पादन, टी इक्वल टू कुल लागत, के लागत लोच, D T upon D Q सीमांत लागत, औसत लागत टी अपॉन क्यू के अनुपात के बराबर होती है और औसत लागत जो की लोच जो होती है equal to K minus one होती है। आगम विश्लेषण। अब आगम क्या होता है? अभी आपने लागत पढ़ा, कॉस्ट एनालिसिस किया है, कॉस्ट क्या होती है। तो अब है आगम विश्लेषण। आगम यानी जिसे सामान्यतः आय कहा जाता है, रेवेन्यू कहा जाता है, का अर्थ है किसी फर्म या उत्पादक की उन प्राप्तियों से होता है जो उसे अपनी वस्तु की बिक्री से प्राप्त होती है। ये होता है रेवेन्यू एनालिसिस। आगम जिसे सामान्यतः आय कहा जाता है का अर्थ किसी फर्म या उत्पादक की उन प्राप्तियों से होता है जो उसे अपनी वस्तु की बिक्री से प्राप्त होती हैं। अब जान लेते हैं कुल आगम। कुल आगम, औसत आगम, सीमांत आगम। कुल आगम क्या है? T R equal to P dot Q, यानी जहाँ प्रति इकाई कीमत है पी, बेची गई मात्रा कितनी है क्यू। औसत आगम, आगम क्या है? A R equal to T R यानी कुल आगम अपॉन कुल उत्पादन। सीमांत आगम क्या है? M R equal to D T R यानी कुल आगम अपॉन डी क्यू यानी कुल उत्पादन, यानी M R is equal to D R upon Q हो गई टोटल रेवेन्यू।
ये हो गए टोटल रेवेन्यू, ये हो गई सीमांत आगम। इस तरह सीमांत आगम कुल आगम में परिवर्तन की दर है, यानी कितना परिवर्तन हो रहा है वो बताती है। ए आर सदैव वस्तु के प्रति इकाई कीमत को प्रदर्शित करती है, इसलिए ए आर वक्र को कीमत वक्र भी कहा जाता है। किसे कीमत वक्र कहा जाता है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ए आर वक्र को ही कीमत वक्र कहा जाता है। ए आर वक्र क्या हुआ? एवरेज रेवेन्यू, ठीक है। पूर्ण प्रतियोगिता की दशा में A R equal to M R होता है। ये देखिए पूर्ण प्रतियोगिता का डायग्राम। अपूर्ण प्रतियोगिता में सीमांत वक्र बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता हुआ होता है तथा ए आर से नीचे रहता है। अब ये देखिए आपने पूर्ण प्रतियोगिता का देख लिया। पूर्ण प्रतियोगिता में A R equal to M R होता है। इस तरीके अपूर्ण प्रतियोगिता में एम आर जो होता है बाएं से दाएं नीचे गिरता है तथा ए आर से नीचे की ओर है, यानी ए आर ये है तो इससे नीचे की तरफ है एम आर। ये हो गई अपूर्ण प्रतियोगिता। जब ए आर तथा एम आर सरल रेखा के रूप में होते हैं तो ए आर वक्र के किसी बिंदु से ओ वाई अक्ष पर लंब डाला जाता है तो एम आर वक्र उसे द्विभाजित कर देगा। आपने पूर्ण प्रतियोगिता देखा, अपूर्ण प्रतियोगिता देखा, दोनों डायग्राम ने आपको बताए। अब और थोड़ा समझ लेते हैं। चित्र में जो भी हमने आपको बताया जो है, देखिए यहाँ पर क्या पॉइंट बताया गया कि जब ए आर तथा एम आर सरल रेखा के रूप में होते हैं तो ए आर वक्र के किसी बिंदु पर ओ वाई अक्ष पर लंब डाला जाता है तो एम आर वक्र उसे द्विभाजित कर देगा। देखिए ये द्विभाजित कर देगा एम आर, ये देखिए, तो क्या हो जाएगा S R is equal to R के। श्रीमती जॉन रॉबिन्सन ने ए आर तथा एम आर तथा मांग की लोच के संबंध में निम्नलिखित संबंधों को आकलन किया है। अब श्रीमती जो है जॉन रॉबिन्सन ने ए आर एम आर तथा मांग की लोच को किस तरीके से बताया है, उसका जो सूत्र है वो ये है A R equal to M R E upon E minus one, अथवा ये भी सही है और ये भी सही है, M R equal to A R, उसको बस ऊपर कर दिया गया है, ई माइनस वन ऊपर चला गया अपॉन ई, जहाँ ए आर औसत आगम है, एम आर सीमांत आगम है और ई मांग की लोच है। जब ए आर यहाँ लिखा होगा तो ई माइनस वन नीचे होगा, एम आर होगा तो ई माइनस वन ऊपर होगा, ध्यान रखिएगा। इसी तरीके ई is equal to one, तब M R equal to A R, one minus one upon one is equal to zero. यदि मांग की लोच इधर इकाई के समान है तो इस तरीके का सूत्र हो जाएगा। यदि अनंत है पूर्ण प्रतियोगिता की दशा में तो ये M R equal to A R हो जाएगा। मांग की लोच इकाई से अधिक है तो इस तरीके से हो जाएगा, धनात्मक हो जाएगा एम आर।
और यदि इकाई से कम है तो इस तरीके का हो जाएगा ऋणात्मक में। अब देखिए ये डायग्राम है इसका, यहाँ देखिए इकाई के बराबर, इसको और अच्छे से देख लीजिए डायग्राम को। ये बराबर पे है, जो है लोच के बराबर है, और ये लोच से कम की तरफ जा रहा है, लोच से अधिक की तरफ जा रहा है। अर्थात अगर लोच जो है इकाई से कम होने पर एम आर जो है वो ऋणात्मक हो जाएगा, यानी यहाँ पर इधर ऋणात्मक होगा और इधर की तरफ जाएगा तो धनात्मक होगा। ये पूरा डायग्राम देख लीजिए, ये इसकी मान्यताएं हैं, इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। यानी ऊपर की तरफ जो है धनात्मक, नीचे की तरफ एम आर ऋणात्मक। तो इस तरीके जो है फोर्थ चैप्टर कंप्लीट हुआ है। अब हम आपके लिए कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लाए हैं, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो इसको सॉल्व ज़रूर कर लेंगे। तो जो पहला है क्वेश्चन, देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, एक फर्म द्वारा किसी उत्पत्ति के साधनों को खरीदने या रोजगार देने में आने वाली लागत क्या, क्या कहलाती है? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बी, स्पष्ट लागतें। यानी ये जो दिखाई देती हैं उत्पत्ति के साधनों में खरीदने या रोजगार यानी मजदूरी जो संबंधित होती है वो है स्पष्ट लागतें। उत्पादन लागत क्या है? किसी वस्तु के उत्पादन में किया गया समस्त व्यय, साहसी का लाभ, पूंजी का ब्याज या विक्रय मूल्य। इसका सही आंसर क्या होगा? आप चाहें तो कमेंट सेक्शन में भी हमें ज़रूर बताइए आपने कितने इसमें से सही किए हैं, जिससे समझ में आए कि आपको जो है चैप्टर समझ में आया है। उत्पादन लागत है क्या है? आंसर ए, यानी किसी वस्तु के उत्पादन में किया गया समस्त व्यय। अवसर लागत को हस्तांतरण आय कहते हैं क्योंकि ऑप्शन ए, इससे कम मिलने पर उत्पादन का साधन दूसरे श्रेष्ठ विकल्प में हस्तांतरित हो जाता है। अवसर लागत को हस्तांतरित किया जा सकता है, यह अन्य विकल्पों से मिलने वाली आय से कम होती है, और डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स का सही आंसर क्या होगा? आंसर है ए, इससे कम मिलने पर उत्पादन का साधन दूसरे श्रेष्ठ विकल्प में हस्तांतरित हो जाएगा, ये कहलाता है अवसर लागत, और अवसर लागत को ही कहा जाता है हस्तांतरण आय। फ्रेंड्स आप पूरा चैप्टर पढ़ लीजिए, इसमें पूरा वीडियो अच्छे से देखेंगे तो ये क्वेश्चन के जवाब देने आपके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होंगे।
और ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में आपने कितने सही जवाब दिए हैं। अब है वास्तविक लागत की विचारधारा का प्रतिपादन किसने किया है? वास्तविक लागत की विचारधारा प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों ने, हिक्स ने, रॉबिन्सन ने या डी उपयुक्त में से कोई नहीं? तो सही आंसर है प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों ने। अवसर लागत विशिष्ट साधनों में लागू, अब इसका सही आंसर क्या होगा? हो सकती है कि नहीं हो सकती है, कभी भी हो सकती है, कभी नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फिफ्थ का आंसर क्या होगा? नहीं हो सकती। अवसर लागत विशेष साधनों में लागू नहीं हो सकती। मूल्य निर्धारण सिद्धांत में सबसे अधिक आधार कौन सी लागत को माना जाता है? अवसर लागत, सीमांत लागत, वास्तविक लागत या डी मौद्रिक लागत। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सीमांत लागत। जब सीमांत लागत कम होती है तो औसत लागत सीमांत लागत से अधिक होगी। अधिक, ए ऑप्शन ए अधिक, बी कम, सी बराबर या कोई नहीं। कैसी होगी सीमांत लागत? जब सीमांत लागत कम होती है औसत लागत सीमांत लागत से क्या होगी? अधिक होगी। आंसर ए सही है। आधुनिक लगान की अवधारणा की धारणा का आधार क्या है? मौद्रिक लागत, वर्तमान लागत, अवसर लागत या डी वास्तविक लागत। इसका सही आंसर क्या है? सी अवसर लागत। सीमांत लागत वक्र औसत लागत वक्र को किस बिंदु पर काटता है? ये भी हमने आपको चैप्टर में बताया, अभी हमने वीडियो में बताया है आपको। जहां औसत लागत न्यूनतम हो, जहां औसत लागत अधिकतम हो, जहां औसत लागत सीमांत लागत के बराबर हो या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सर सही आंसर क्या होगा? जहां औसत लागत न्यूनतम हो। अब देखिए कौन सा कथन सही है। जैसा भी हमने आपको बताया, आकार के बारे में ज़रूर पूछा जाता है, आकृति के बारे में। इसमें से देखिए सारे ऑप्शंस दिए हैं, इसमें सही आंसर क्या होगा? अच्छे से पढ़िए इसको। इसका आंसर ऑप्शन जो सही होगा वो होगा ए, दीर्घकालीन लागत वक्रों की यू आकृति अल्पकालीन लागत वक्रों की तुलना में कम तीव्र होती है। नेक्स्ट है, प्रमुख लागत को किस नाम से जाना जाता है? परिवर्तनशील लागत, ऊपरी लागत, पूरक लागत या स्थिर लागत। इसका सही आंसर होगा ए। फिर है, दीर्घकालीन सामान्य औसत लागत वक्र प्रभावित होते हैं, किससे प्रभावित होते हैं? उत्पत्ति ह्रास नियम से, बड़े पैमानों की बचतों एवं अबचतों से, उत्पादन के पैमाने के स्थिर सिद्धांत से या डी युक्त सभी से। तो इसका सही आंसर क्या होगा? दीर्घकालीन सामान्य औसत लागत वक्र बड़े पैमाने की बचतों एवं अबचतों से प्रभावित होते हैं।
फिर है औसत स्थिर लागत। उत्पादन वृद्धि के साथ घटती है, यू आकृति वाली होती है, सीमांत लागत रेखा के न्यूनतम बिंदु पर काटती है या औसत परिवर्तनशील लागत एवं औसत कुल लागत के योग से निर्धारित होती है। इसका सही आंसर क्या होगा? औसत स्थिर लागत उत्पादन वृद्धि के साथ घटती है। उत्पादन बढ़ता है तो औसत कुल लागत एवं औसत परिवर्तनशील लागत में क्या होता है? आंसर है सी, घटती है। कोई फर्म किसी उत्पत्ति के साधन को समायोजित करने के लिए किस लागत को ध्यान में रखती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? स्पष्ट लागतें। कौन सा वक्र रेक्टेंगुलर हाइपरबोला यानी आयताकार परवलयकार होता है? ये हमने आपको तीन चार बार बताया है। आपने ध्यान से इस वीडियो को सुना होगा तो आराम से दे दिया, इसका आंसर दे सकते हैं। इसका आंसर क्या होगा? ए एफ सी यानी औसत स्थिर लागत। किसी फर्म का नियोजन वक्र किससे संबंधित है? ये भी हमने आपको बताया नियोजन वक्र किसे कहा गया था? दीर्घकाल का औसत वक्र यानी एल ए सी को, फर्म का नियोजन वक्र। नेक्स्ट है पूंजी उत्पाद अनुपात से क्या आशय है? तो इसका सही आंसर है किसी एक अर्थव्यवस्था में किसी समय विशेष पर विनियोग एवं उत्पादन के बीच के संबंध। कुल स्थिर लागत का उत्पादन दर के स्तर के साथ क्या संबंध होता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? कोई संबंध नहीं होता। यानी कुल स्थिर लागत का उत्पादन दर के स्तर के साथ क्या संबंध होता है? कोई संबंध नहीं होता। जब एक उत्पादक अपनी पूंजी या श्रम उत्पादन कार्य में लगाता है परंतु वह उसके बदले में कुछ नहीं लेता है तो ये किस प्रकार की लागत होगी? यानी वो जो है अपनी पूंजी या श्रम उत्पादन कार्य में तो लगा रहा है लेकिन उसके बदले में कुछ नहीं लेता, तो ये किस प्रकार की लागत का अंग होगी? तो आंसर है स्पष्ट, अस्पष्ट लागतें। औसत लागत सदैव एक सी नहीं होती, इसमें परिवर्तन होते हैं, किस अनुसार होते हैं? इसका आंसर क्या होगा? बी, उत्पत्ति के नियमानुसार। लाभ तथा हानि की स्थिति को देखने के लिए किस प्रकार की लागत का प्रयोग किया जाता है? इसका सही आंसर है सी, औसत लागत। किसी वस्तु की एक इकाई अधिक उत्पन्न करने से कुल उत्पादन लागत में जो अंतर आता है उसे सीमांत लागत कहते हैं। ये परिभाषा किस अर्थशास्त्री की है? तो ये है सी, कीन्स की। निम्नलिखित में से कौन स्थिर लागत से संबंधित है? यानी फिक्स्ड कॉस्ट कौन सी है जो देनी ही है? तो उसका सही आंसर है बी, संपत्ति का बीमा शुल्क। सीमांत लागत को किस सूत्र द्वारा व्यक्त किया जा सकता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
इसका सही आंसर है बी। ठीक है, फिर उत्पादन में वृद्धि के साथ औसत लागत का साथ क्या होता है? बढ़ती है, गिरती है, स्थिर रहती, क्या होता है इसमें? तो आंसर है बी, उत्पादन में वृद्धि के साथ औसत लागत गिरती है। अब है नेक्स्ट, जल्दी से देख लीजिए। ए एफ सी निम्न के अंतर की लंबवत दूरी के बराबर है, तो क्या होगा इसका सही आंसर? ए सी और ए वी सी वक्र के बीच की दूरी है। ठीक है, ए एफ सी। वास्तविक लागत की धारणा किसने दी है? डॉक्टर मार्शल ने, यानी ए आंसर सही होगा। जब ए सी स्थिर है तो एम सी क्या होगी? बढ़ती है। आर्थिक विश्लेषण में सीमांत लागत धारणा सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है, क्योंकि क्यों मानी जाती है? इसका सही आंसर क्या होगा? यह संतुलन की व्याख्या में सहायक है। जब जब फर्म सामान्य क्षमता से अधिक उत्पादन करती है तो उसका एबीसी वक्र क्या हो जाएगा? तेजी से ऊपर की ओर बढ़ता जाएगा। निम्न में से किस वक्र को एनवलप वक्र, लिफाफा वक्र कहा जाता है? ये भी हमने आपको बताया था। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी, एल ए सी वक्र। नेक्स्ट है, किसी एक वस्तु अथवा सेवा को प्राप्त करने के लिए जिस सर्वोत्तम विकल्प का त्याग करना पड़ता है उस त्याग को क्या कहते हैं? किसी वस्तु, किसी एक वस्तु अथवा सेवा को प्राप्त करने के लिए जिस सर्वोत्तम विकल्प का त्याग करना पड़ता है उस त्याग को कहा जाता है अवसर लागत। इसे ही हस्तांतरण आय भी कहते हैं। अविभाज्य साधनों के प्रयोग से प्रारंभिक उत्पादन अवस्था में क्या होता है? तो इसका आंसर सही होगा अल्पकालीन औसत कुल लागत वक्र गिरता है। अविभाज्य साधनों के प्रयोग से प्रारंभिक उत्पादन अवस्था में अल्पकालीन औसत कुल लागत वक्र गिरता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा ये जो वीडियो है अच्छे तरीके से देखा है तो यकीन मानिए कि अगर आप इसमें से कोई भी इस चैप्टर से क्वेश्चन आता है इकोनॉमिक्स में किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम में, तो आप बहुत अच्छे से उसको दे सकते हैं। और आप चाहें तो इस वीडियो को बार-बार देख सकते हैं, जब तक आपको समझ में नहीं आ जाता पॉज कर कर के देख सकते हैं। तो फ्रेंड, अगर हमारा जो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर करिए, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जिससे और भी अच्छे वीडियो और बाकी के जो इसके पार्ट हैं वो भी आपको अवेलेबल हो सके, क्योंकि हम ये पूरी बुक आपको जो है प्रोवाइड करने वाले हैं। मतलब, ये समझिए आपको कोई भी नई बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अगर आप इसी से पढ़ाई कर लेंगे तो भी आप अच्छे से जो है तैयारी कर सकते हैं। तो इसके लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें अपने कमेंट ज़रूर बताइएगा। तो thanks for watching friends.